नमस्कार, आप सबका हमारे चैनल Gyan-The Treasure पर स्वागत है। और हम आपको बताएंगे कि जैसे कहा जाता है ना कि भाई गधे के पीछे नहीं खड़ा रहना चाहिए या घोड़े के पीछे नहीं खड़ा रहना चाहिए, कब वो दुलत्ती मार दे तो पता नहीं चलता है। उसी तरह से पांच तरह के लोग होते हैं जिनके बीच में कभी भी नहीं बोलना चाहिए, नहीं तो आप परेशानी में पड़ जाएंगे। और ये मैं आचार्य चाणक्य के हिसाब से बताने जा रहा हूँ। कुशल अर्थशास्त्री थे वो, तो उनकी बातों को यदि हमने फॉलो कर लिया तो समझ लीजिए हमारा जीवन का उद्धार हो गया। जीवन के कई रहस्यों को सुलझाने के लिए कई प्रकार की नीतियों का उन्होंने उल्लेख किया है। उनका एक श्लोक है जो मैं आपको बताने जा रहा हूं। विप्रियो व्रीप्रहद्रेश्च दंपत्योः स्वामी भृत्योः अंतरेण न गंतव्यम हलस्य वृषभस्य च। इसका अर्थ हम आपको बताते हैं। आचार्य चाणक्य के अनुसार जब दो विद्वान विद्वान जो होते हैं, जब दो विद्वान आपस में बात कर रहे हों तो उनके बीच में कभी भी नहीं आना चाहिए, क्योंकि तीसरा जब आएगा, यदि आपने Interfere किया तो यूं समझ लीजिए कि आप फिर सबसे बड़े मूर्ख हैं। तो कभी भी Interfere नहीं करना चाहिए जब दो इंटेलिजेंट लोग आपस में बात कर रहे हों। आचार्य चाणक्य के मुताबिक स्वामी और सेवक, जो सेवक जो हमारे घर में जो लोग काम करते हैं, स्वामी और सेवक जब कन्वर्जेशन कर रहे हों तो उनके बीच में भी नहीं आना चाहिए। व्यक्ति अगर स्वामी और सेवक के बीच में आता है तो क्या होता है, कुछ बातें जो होती हैं वो अधूरी रह जाती हैं, कि बहुत सारी जो बातें होती हैं, जो सेवक होता है बहुत सारी चीज़ों का राजदार होता है। तो सडनली जब आप Interfere करोगे बीच में तो नहीं बताएगा, या ये उससे नहीं बात करेंगे जो स्वामी है। तो चाणक्य के मुताबिक स्वामी अपने सेवक से महत्वपूर्ण बात करते हैं और ऐसे में दखलंदाजी बिल्कुल नहीं करनी चाहिए, क्योंकि वो प्राइवेसी होती है, घर की प्राइवेसी होती है, तो उनके बीच में कभी नहीं बोलना चाहिए। उसी तरह से जब हस्बैंड और वाइफ बात कर रहे हो तो वहाँ भी बीच में नहीं बोलना चाहिए। वहाँ आप जब बोलेंगे तो आप दोनों के दुश्मन बन सकते हैं, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है, बहुत सारी ऐसे बातों पे लोग बात कर रहे होते हैं जो आपको नहीं पता होता है, तो आप वहाँ पे कैसे Interfere कर सकते हो। तो वो जो बातें कर रहे हैं उन दोनों को पता होता है, और वे बातें जो होती हैं उन्हीं बातें होती हैं, तो कभी भी उनके बीच में Interfere नहीं करना चाहिए। आचार्य चाणक्य अपने श्लोक में कहते हैं कि अगर कहीं पर हवन हो रहा हो तो पंडित और अग्नि के बीच में नहीं आना चाहिए।
क्यों? उसका बहुत बड़ा कारण है। जब हम हवन कर रहे होते हैं तो हमारा जो कनेक्शन होता है पर ऑलमोस्ट हम बिल्कुल बुरी तरह से हम परमात्मा से रिलेटेड रहते हैं उस वक्त। तो हम किसी ऐसे चीज़ से रिलेटेड हैं जिसका महत्व पूरा संसार जानता है। तो ऐसे के बीच में आप कैसे व्यवधान उत्पन्न कर सकते हो, आप कैसे Interfere कर सकते हो? तो वहां पे भी Interfere नहीं करना चाहिए। उसके बाद जब किसान खेतों की जुताई कर रहा हो तो वहां भी सतर्क रहना चाहिए। व्यक्ति को किसान के हल और बैल के बीच में कभी नहीं आना चाहिए। अगर बीच में आओगे तो आपका नुकसान होगा, या तो बैल से नुकसान हो जाएगा या तो हल से नुकसान हो जाएगा, और कुछ नहीं। ये भी नुकसान अगर नहीं हुआ तो आप किसान का कंसंट्रेशन तो आप ब्रेक कर ही दोगे। तो आचार्य चाणक्य के हिसाब से दो विद्वानों के बीच, स्वामी सेवक के बीच में, पति पत्नी के बीच में, हवन और पंडित के बीच में और किसान और हल के बीच में कभी नहीं बोलना चाहिए। ये नीति है और इस नीति को हम सबको फॉलो करना चाहिए। तो धन्यवाद, आप सबका हमारे चैनल पे स्वागत है। आप हमारे चैनल पे सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दीजिए। धन्यवाद।